हेलो बच्चो, वेलकम टो साने स्टुडी, आज हम छोटी के भी सिड़ी लिखेंगे, ए से लेकर जट तक, चार लाइनों वाली नोट बुक में, शुरू करते हैं, सबसे पहले आएगा, ए, बीच की दो लाइनों में, A for apple, A के बाद आता है, B, पहले एक लाइन डाइलेंगे, उसके बाद यूँ गोल घुमाएंगे, B for ball, उसके बाद C आएगा, C भी बीच की दो लाइनों में आएगा, उसके बाद आएगा, D, D for doll, उसके बाद E, E for elephant, E के बाद आएगा, F, F for flower, F के बाद आएगा, G, G नीची की तीन लाइनों में बनेगा, G for grabs, फिर H, H for hand, उसके बाद आएगा, I, बीच की दो लाइनों में, I for ice cream, उसके बाद J, नीचे की तीन लाइनों में आएगा, J for jelly, K, K for kite, L, L for lemon, M, M for mango, उसके बाद N, बीच की दो लाइनों में, N for nest, उसके बाद आएगा, O, बीच की दो लाइनों में, O for orange, उसके बाद आएगा, P, P for parrot, नीचे की तीन लाइनों में आएगा, फिर आएगा, Q, Q for coin, नीचे की तीन लाइनों में ये भी, के बाद R, बीच की दो लाइनों में, R for rabbit, के बार आएगा S, बीच की दो लाइनमायेगा S for sun उसके बार आएगा T, T उपर यह तीन लाइनमे, T for tree उसके बार आएगा U, बीच की दो लाइनमायेगा यह थी यू for amrela, फिर V यह राएगा V for when UNN बीच की दो लाइन हम आएंगा यह बीच की दो लाइन बीच की दो लाइन हमें W for Watch फिर आएगा X beach की दो लाइन हमें X for Xylophone वैक उसके बादाएगा Y Y for Yak यह नीचे की तीन लाइन हमेगा यह उसके पासरा ग्रम होगा Z जेट पो जीब्रा जेट भी नीचे की तीन लाइनों में आता है अच्छा जेट को बनाने का इसके इलाव भी एक तरीका है वह ये कि हम इस तरह से बीच की दो लाइनों में भी जेट को बना सकते हैं अब इससे पढ़ना स्टार्ट करते हैं शुरू से A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R S, T, U, V, W, X, Y अच्छा, Y को भी इसके लावे एक और तरीका होते हैं लिखने का वो इस तरह से होते हैं ठीक है? Y, Y, Z, Z Thank you